अभी दिवाली का माहौल था तो ये घूमने की बहुत अच्छी जगह थी। ज़्यादातर छोटे लोग ही थे, बच्चे ही थे।
साढ़े छः के करीब लगभग ये घटना हुई है। सभी एक के ऊपर एक, थोड़ा पुल के अंदर ज़्यादा लोगों का ज़्यादा लोग होने की वजह से, टूटने की वजह से ये घटना हुई है।
नमस्कार दोस्तों, आप लोगों ने ये न्यूज़ तो अब तक देख ली होगी और वीडियोस देख लिए होंगे कि किस तरीके से ये जो ब्रिज है, सस्पेंशन ब्रिज था गुजरात मोरबी के अंदर, वो कोलैप्स हो चुका है, जिसके अंदर लगभग साढ़े तीन सौ लोग इससे अफेक्ट हुए हैं। ये बहुत ही दुखद सूचना रही है। सी एम ने यहाँ पे कुछ कंपनसेशन विक्टिम्स को अनाउंस भी किए हैं, है ना। आज है world unity day thirty first October two thousand twenty two. तो चलिए आज का डिस्कशन हम स्टार्ट करते हैं। Thirty first October two thousand twenty two the Hindu analysis में आपका स्वागत है EduVerse News Analysis के अंदर। पहली न्यूज़ जो आप लोगों ने अभी वीडियो देखा उसी से रिलेटेड है और ये इस न्यूज़ के बारे में आप लोगों ने अभी तक देख चुके होंगे, लेकिन हम इंपॉर्टेंट ये है कि ये अगर ये न्यूज़ में है डिजास्टर, तो डिजास्टर्स को कैसे सॉल्व करना है, कैसे। अभी ये क्या हुआ था रिसेंटली, कुछ समय पहले, तीन से चार दिन पहले जो है इस ब्रिज के ऊपर काम चल रहा था, रिनोवेशन हुआ था इसका, बट उसके बाद भी देखिए कितनी बुरी हालत हुई कि चार दिन पहले रिपेयरिंग और रिनोवेट किया गया और एक प्राइवेट ट्रस्ट के ट्रस्ट के द्वारा, और फिर अभी ये जो है कोलैप्स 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 हो गया। तो इसकी एक बार लोकेशन देख लेते हैं। गुजरात के अंदर एक मच्छू डैम मोरबी नाम से है, मोरबी, आप इसको ध्यान से देखिए, ये गुजरात है हमारा। गुजरात के अंदर ये एक रिवर गई है, मच्छू रिवर इसे कहते हैं। आप ध्यान से देखिए, ये इस तरीके से रिवर गई है। ये मोरबी, ये मोरबी नामक जो स्थान है, यहीं पे ये घटना हुई है, है ना। ये मच्छू रिवर यहाँ पे जाके फिर ड्रेन हो जाती है रन ऑफ कच्छ के अंदर, है ना। इसको और डिटेल में अगर आप चाहें तो ये देख सकते हैं, ये मच्छू डैम है, यहाँ पे ये मच्छू डैम है हमारा। ये यहाँ से वांकलंकर से चलते हुए, मोरबी से चलते हुए चलते हुए यहाँ पे गई है, तो रन ऑफ कच्छ में जाके ड्रेन हो जाती है। तो ये आपको याद रखना है, छोटी सी न्यूज़ थी। Then demand grows but D N A test fall under the grey area. बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। यहाँ पे क्वेश्चन upsc के अंदर पूछा जा सकता है या वेरियस एग्जामिनेशन के अंदर पूछा जा सकता है। आपसे डायरेक्टली डी एन ए के बारे में नहीं पूछेंगे, बट आपसे क्या पूछ सकते हैं, आपसे पूछ सकते हैं कि ग्रे एरिया क्या है। या आपसे ये पूछा जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पे रिसेंटली वर्डिक्ट आया है, तो वो आपसे पूछा जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो डी एन ए की डी एन ए को हम लेते हैं, है ना, अभी क्या हो रहा है, डी एन ए को ले लेके क्या हो रही है चीज़ें, इसकी टेस्ट की जा रही हैं। जनरली जो बच्चे जैसे कि पैदा हो रहे हैं तो उसके फादर्स कौन हैं, क्या है क्या नहीं है, तो वो जनरली बहुत सारे केसेस ऐसे निकल के आए हैं। पहले बीस से तीस केसेस, चालीस केसेस हुआ करते थे। अब ये केसेस बढ़ के तीन से चार सौ केसेस सैंपल्स जो है बढ़ चुके हैं, जहां लेबोरेटरी के अंदर ये टेस्ट होता है कि ये बच्चा जो है किसका है, उसके फादर्स हैं या इसका कोई और भी फादर है। तो इसकी वजह से ये यहाँ पे निकल के आई है कि हाँ ये एविडेंस के तौर पे तो वर्क कर रहा है। यहाँ पे ग्रे एरिया का मतलब ये हो जाता है, आप समझिए सबसे पहले ग्रे एरिया, ग्रे एरिया का मतलब ये हो जाता है कि ऐसा एरिया जहाँ पे व्हाइट और ब्लैक का मिक्सचर है, है ना। देखिए नाम से समझ में आ रहा क्या है, व्हाइट और ब्लैक का मिक्सचर है। अगर व्हाइट और ब्लैक का मिक्सचर है तो हम क्या इसको इसको किस लिए यूज करें? ये किसी की राइट टू प्राइवेसी का भी हनन है, है ना, उसके पर्सनल लिबर्टी का हनन है। डी एन ए टेस्ट से क्या है, violation of the personal liberty and right to privacy, एक पहला पॉइंट किया जाता है। लेकिन दूसरी तरफ ये क्या करता है, यह टेक्नोलॉजी के थ्रू एड्स करता है cause of the justice but violates the privacy. मतलब ये जस्टिस तो लेके आ रहा है बट किसी की प्राइवेसी को भी वायलेट कर रहा है, है ना। तो इसके इसके अंदर प्लस और माइनस दोनों साथ में चल रहे हैं, मतलब ब्लैक और व्हाइट दोनों साथ में जब चलते हैं उसे हम कहते हैं ग्रे एरिया। क्या इसका यूज करना सही है या नहीं, सुप्रीम कोर्ट अभी यहाँ पे और फैसले देगी और आगे निकल के इसके ऊपर और चीजें आएंगे, तब हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी मैंने आपको ग्रे एरिया समझा दिया है ना, और यहाँ पे ये भी बोला गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि इसका यूज नहीं करना चाहिए। Supreme Court held that in the case of the concerning women known, यहाँ पे एक्सेस नाम नहीं बताया गया, उसकी आइडेंटिटी को रिवील नहीं किया गया है कि ये राइट टू प्राइवेसी का हनन है, वायलेशन है personal liberty and right to privacy का। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम फटाफट। स्टबल बर्निंग से केसेस हमने देख ही लिए थे, पहले भी देख लिया था। स्टबल बर्निंग की वजह से जो है पॉल्यूशन जो है राइज हो रहा है और छब्बीस परसेंट जो है पॉल्यूशन अभी रिसेंटली राइज हुआ है। तो आ, फिर कभी हम इसके बारे में और डिटेल में डिस्कस करेंगे। P M two point five हमने देखा था, है ना। आपको बताना है ये कितने भी कितने पॉल्यूटेंट्स होते हैं जो एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर है, हमने डिस्कस किया है प्रीवियस आर्टिकल्स के अंदर अपने और प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर। तो एट पॉल्यूटेंट्स होते हैं, उन पॉल्यूटेंट्स के नाम आपको लिख के बताना है, है ना। ये कमेंट सेक्शन में ये आपका होमवर्क है। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, आज के एडिटोरियल्स के ऊपर नजर मारते हैं। सबसे पहले यूनाइटेड अगेंस्ट टेरर, पहला आर्टिकल देखिए आप, यूनाइटेड अगेंस्ट टेरर से रिलेटेड है। अगर आप इसे पढ़ पा रहे होंगे, सबसे पहले तो आपको इस आर्टिकल को रीड करना है, है ना। इस आर्टिकल के अंदर क्या है, इस आर्टिकल के अंदर बात की गई है काउंसिल काउंटर टेररिज्म कमेटी की। अब ये काउंटर टेररिज्म कमेटी क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना। तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, है ना। India decision to host the United Nation Security Council counter terrorism committee. तो india इसको होस्ट करने वाला है। अगर india इसको होस्ट करने वाला है, यू एन एस सी का ये कमेटी है, अगर india इसको होस्ट करने वाला है तो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए देख लेते हैं काउंटर टेररिज्म कमेटी के बारे में। इस इसके अंदर बाकी इतनी ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाना है क्योंकि अजाब का सब, अजमल का सब हो गया, इस हाफिज हो गया, साइद, इस तरीके से अलग अलग टेररिज्म टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन और उनके नाम दिए गए हैं कैसे, ये अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अपने जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ, बता देता हूँ। चलिए काउंटर टेरर कमेटी क्या होती है? सी टी सी, ध्यान से देखिए, C T C counter terror committee. International committee should be rise above the, यहाँ पे कंटेक्स्ट क्या है, इंटरनेशनल कमेटी को राइज होना चाहिए, ऊपर बढ़ना चाहिए, किस चीज़ से? पॉलिटिकल डिफरेंसेस से। ऐसा नहीं हो कि वो पॉलिटिकल डिफरेंसेस में बिजी रहे। And defeat the challenge of terrorism. Terrorism हमारा सबसे बड़ा गोल है, टेररिज्म को खत्म करना, है ना। ऐसा किसने कहा है? ऐसा एक्सटर्नल, हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जी ने, एस जयशंकर जी ने कहा है। काउंटर टेररिज्म कमेटी जो है यू एन एस सी की है, इस्टेब्लिश हुई थी security council resolution thirteen seventy three adopted unanimously wake of nineteen eleven का जो टेरर अटैक हुआ था नौ ग्यारह का, उसके बाद इसको इस्टेब्लिश किया गया था। यू एस के अंदर जो अटैक हुआ था उसके बाद इसको जो है इस्टेब्लिश किया गया था। किस एम से इस्टेब्लिश किया गया था? Legal and institutional ability of the countries to counter terrorist activity at home and around the world. अपने घर में, अपने घर इन the sense अपने कंट्री के अंदर और दुनिया के अंदर, बाहर भी, देश के अंदर भी टेररिज्म से हम किस तरीके से डील करें उसके रिगार्डिंग ये है। तो ये क्या क्या पॉइंट्स एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर्स ने बताए हैं उसको भी आपको रीड करना है। ये पी डी एफ मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप के अंदर, तो टेलीग्राम ग्रुप का डिस्क्रिप्शन नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, है ना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो वहां से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और इस पी डी एफ को और the hindu analysis और the Hindu की पी डी एफ को वहां से आप ले सकते हैं। Effective and sustain effort to counter terror and financing, collaboration हमें करना चाहिए। Normative effort, U N need to coordinate collaboration with a FLRAA like financial action task force, जो एफ ए टी एफ है उसके साथ हमें आ, मिल के काम करना चाहिए, जिसके रिगार्डिंग हम क्या कर सकें, टेररिज्म से डील कर सकते हैं। तो एफ ए टी एफ आपको याद रखना है। इंटरनेशनल कॉपरेशन एंड कंसर्न, ये कौन कह रहा है? ये एस जयशंकर जी कह रहे हैं, एक तरीके से आपको ये समझना है, है ना, उन, उन्हों, उन्हों के पॉइंट उन्हों, उनके पॉइंट्स हैं ये। International cooperation and concern action against the terrorist and their sponsor including the dismantle terrorist safe and haven. तो ये याद रखना है, है ना, कि जो जो स्पॉन्सर कर रहा है उनके अगेंस्ट हमें काम करना है, इंटरनेशनल कॉपरेशन बनाना है, है ना। और ब्रेक टेररिज्म नेक्सस, जो टेररिज्म का नेक्सस बना हुआ है उसको उसको ब्रेक करने के लिए हमें आ, आ, स्टेप्स उठाने हैं, है ना। इस तरीके से हमें यहाँ पे काम करना है। तो यू एन ट्रस्ट फंड एक तैयार करना जिसके अंदर काउंटर करें हम टेररिज्म को, उसके रिगार्डिंग वॉलंटरी इसके अंदर कंट्रीब्यूशन लिया जा सकता है, half a million of dollar and U N trust fund counter terrorism this year. तो टेररिज्म को इस साल खत्म करने से ये हम स्टेप उठाएंगे और ये आगे हम लेके चलेंगे इसको। क्लियर। ऑब्जेक्टिव क्या है सी टी सी का? सी टी सी काउंटर टेररिज्म का ऑब्जेक्टिव क्या है कमेटी का? पहले तो फाइनेंसिंग, दूसरा फ्रीजिंग, याद रखिएगा financing plus freezing, two F याद रखिएगा, एफ स्क्वायर या टू एफ, इस तरीके से याद रखिए। Financing plus freezing, taking step to criminalise the financing of terrorism, जो टेररिज्म को फाइनेंस कर रहा है उसको क्रिमिनलाइज कर दिए, जो ऐसे स्टेप्स उठाइए उसको क्रिमिनलाइज करने की कोशिश करिए। फिर फ्रीज करिए, जो भी फंड्स जा रहे हैं, जो भी पर्सन इन्वॉल्व है उस एक्ट के अंदर टेररिज्म से, उन्हें सबको डिनाई करना है, उन फाइनेंशियल सपोर्ट्स को रोकना है। ये सारी चीज़ें हम हमारा ऑब्जेक्टिव है सी टी सी के अंदर।
Social media is now an important tool for militants. अभी जो भी इस तरीके से मिलिटेंट है तो उनके लिए सोशल मीडिया एक बहुत खतरनाक टूल बन चुका है। क्यों? क्योंकि वो क्या कर रहे हैं, सोशल मीडिया के थ्रू आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, जो कि एक तरीके से उसके ऊपर सोशल मीडिया पे इतनी ज़्यादा नज़र रखी नहीं जा सकती, तो वो राइट टू प्राइवेसी आ जाता है। तो उसके तहत ये लोग बहुत अच्छे से इस चीज़ का यूज़ कर पा रहे हैं, है ना। की highlights देख सकते हैं, militant they are often use technology, money and ethos to open societies to attack freedom, tolerance and progress. इस सब में ये अटैक करते हैं, ये मिलिटेंट्स उन्हें कहा जाता है। तो जो भी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उसको भी मैं आपको बता दूंगा। टूल किट क्या होता है, internet and social media platform है, have turn into a potent instrument in the tool kit और मिलिटेंट ग्रुप। तो उनके लिए ये क्या ये क्या क्या कहलाएगा, टूल किट कहलाएगा। जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है अगर उसको वो नेगेटिवली यूज करते हैं इस तरीके से, तो वो हम क्या कहेंगे, उसे हम उसे हम टूल किट कहेंगे। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट एडिटोरियल हमारा है the extra constitutional delusions of Raj Bhavan. Raj Bhavan मतलब गवर्नर हाउस, है ना। अब इसमें क्या आया है, गवर्नर जो हैं हमारे आ, केरला के गवर्नर, उन्होंने रिसेंटली एक ट्वीट किया है। क्या ट्वीट किया है, इस ट्वीट को आप पढ़िए, ये सामने ट्वीट आपके लिखा हुआ है। क्या है ट्वीट, ध्यान से देखिए। The statement of individual ministers, ये गवर्नर का, केरला के गवर्नर का ही ट्वीट है। The statements of individual minister that lowers the dignity of office of governor can invite action including withdraw of pleasure. तो एक तरीके से ये कह रहे हैं कि जो राजभवन जो गवर्नर की डिग्निटी को नीचे करेगा या उन, उनसे अपोजिट में रहेगा, उसे ये उन, उसका प्लेजर ले लेंगे। प्लेजर ले लेने का मतलब यहाँ पे है उसे डिसमिस कर देंगे, उस पोस्ट से हटा देंगे उस मिनिस्टर को, उस पर्टिकुलर मिनिस्टर को, ऐसा ये कह रहे हैं। इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि आप जो फाइनेंस मिनिस्टर है, फाइनेंस मिनिस्टर को हटाने के लिए चीफ मिनिस्टर को कहा, लेकिन चीफ मिनिस्टर ने ये नहीं किया। तो हम देखेंगे ये जो कंट्रोवर्सी निकल के आ रही है तो इसके इसके रिगार्डिंग हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट आ जाता है। अब देखिए इसके अंदर वेरियस आर्टिकल्स का जिक्र किया गया है। कुछ पॉइंट जैसे the function of the function of appointed governor is always subject to the policies of the elected government and not vice versa. जो गवर्नर है उसका अपॉइंटमेंट है ना, पहला पॉइंट। दूसरा, गवर्नर फिर क्या करता है, सी एम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को अपॉइंट करता है, है ना, on the aid and advice of the minister, council of minister को अपॉइंट करता है। फिर इसके अंदर आर्टिकल्स दिए गए हैं, इन आर्टिकल्स को हम डिटेल्स में देखेंगे। ये क्या करता है, cabinet decision except when he has legitimate right to invoke the discretion. अब ऐसा भी दिया गया है गवर्नर को पावर कि गवर्नर अपने डिस्क्रिप्शन में वर्क कर सकता है, लेकिन कब, जब पार्टी जो है, पार्टी का क्या हो चुका है, कोई पर्टिकुलर पार्टी है वो पावर में नहीं है, या फिर वो क्या है, वो अपनी मेजोरिटी को खो दिया है, उसने मेजोरिटी लूज कर दी है, उस समय पे गवर्नर अपना डिस्क्रिप्शन का यूज करके किसी और पार्टी को बुला के ये बोल सकता है कि आप गवर्नमेंट बनाइए, ये उसे अपॉइंट कर सकता है। क्लियर हुआ है। फिर हम इसके अंदर शमशेर सिंह, सुप्रीम कोर्ट का Shamsher Singh versus state of Punjab का नाइनटीन सेवेंटी फोर का केस भी डिस्कस करेंगे। upsc के अंदर ये सारी चीजें आपके प्री और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो वो सारी चीजें हम इसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
ये देखिए, सबसे पहले जो आर्टिकल्स मेंशन है इस हमारे एडिटोरियल सेक्शन के अंदर उसको देख लेते हैं। Article one sixty three clause one of the Constitution of India nineteen forty nine क्या कहता है? There shall be, ये एग्जैक्ट वर्ड टू वर्ड मैंने कॉन्स्टिट्यूशन से उठाया है, there shall be council of minister with chief minister at the head of aid and advice of the governor in the exercise of his function except insofar he is by under this constitution require exercise his function or any of them his discretion। तो आर्टिकल आपको तुरंत यहीं पे क्या करना है, लर्न करना है, यहीं पे याद करना है, है ना। तो आर्टिकल आप ये याद कर लीजिए कि there shall be a council of minister with chief minister head and advice में काम करेंगे। जो गवर्नर हैं वो किसके एड एंड एडवाइस में काम करेंगे, मिनिस्टर्स के, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के, है ना। ये आपको याद रखना है। आर्टिकल एक सौ तिरसठ क्लॉज टू क्या कहता है, अगर कोई भी ऐसा क्वेश्चन अराइज होता है, if any question arise whether any matter or not not a matter as a respect to the governor is by under the constitution required an act of discretion की जरूरत है वहां पे, है ना। The decision of the governor in his discretion shall be final. तो जो गवर्नर का डिसीजन है वो फाइनल होगा। और validity of anything that governor shall not call questionable on the ground ought or not to be acted in his discretion. तो यहाँ पे यहाँ पे कह रहा है कि गवर्नर अपने डिसीजन ले सकता है, डिस्क्रिशन में काम कर सकता है, ये आर्टिकल this कर रहा है। और ये बोल रहा है एड एंड एडवाइस में काम करना है, आर्टिकल एक सौ तिरसठ क्लॉज वन ये कह रहा है। अब दोनों तरीके से क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को कॉन्ट्रोडिक्ट कर रहे हैं। अब इसका सॉल्यूशन भी हम देखेंगे, है ना। उसके पहले आप ये आर्टिकल देखिए, आर्टिकल एक सौ चौंसठ क्लॉज वन ये क्या कहता है, ये कहता है the chief minister shall be appointed by the governor and other minister shall be appointed by the governor on the advice of chief minister, है ना। तो चीफ मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है, सी एम को कौन अपॉइंट करता है, गवर्नर अपॉइंट करते हैं, है ना। और फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को भी गवर्नर अपॉइंट करते हैं on the advice of chief minister. तो चीफ मिनिस्टर के एडवाइस में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को गवर्नर अपॉइंट करते हैं, ये हमको पता है, ये हमने देख लिया, इस आर्टिकल में लिखा हुआ है, ठीक है। The minister shall hold office during the pleasure of governor. अब यहाँ पे ये बहुत ही अजीब सी चीज लिखी हुई है कि जो मिनिस्टर्स हैं वो ऑफिस तब तक हेल्ड करके रखेंगे, ऑफिस में तब तक रहेंगे जब तक गवर्नर का प्लेजर रहेगा, प्लेजर ऑफ the governor, है ना। अभी इसको बहुत अच्छे से डिटेल में जाएंगे, इंटरप्रिटेट करेंगे इस आर्टिकल को, है ना। Provided that state of Bihar, Madhya Pradesh and Orissa, there shall be a minister of in charge tribal welfare. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इतना इंपॉर्टेंट याद रखना है, प्लेजर ऑफ गवर्नर, है ना। अब ये प्लेजर ऑफ गवर्नर की बात हम करते हैं यहाँ पे इस आर्टिकल के अंदर, ये इस कंट्रोवर्सी को सुप्रीम कोर्ट ने सॉल्व किया। क्या कहा, governor has no right to refuse to act on the advice of Council of Ministers, such position antithetical to the concept of responsible government. देखिए गवर्नर है हमारे, है ना, ये गवर्नर हो गए। गवर्नर जो है C O M council of minister को और चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट करेंगे, लेकिन किस किसको अपॉइंट करेंगे? जो मेजोरिटी में है, है ना, उसे ही अपॉइंट कर सकते हैं। ये भी याद रखना है आपको। अगर ये मेजोरिटी लूज करते हैं फिर गवर्नर का डिस्क्रिप्शन स्टार्ट हो जाएगा, फिर उन्हें अपने डिस्क्रिप्शन से काम लेना पड़ेगा, फिर वो किसी और पार्टी को भी बुला सकते हैं और बोलते हैं आप अपने मेजोरिटी सिद्ध कीजिए और सरकार को बनाइए, सरकार बनाइए यहाँ पे, ये गवर्नर कर सकते हैं। लेकिन गवर्नर ऐसा नहीं कर सकते हैं कि इस सी एम के पास और इस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास क्या है, मेजोरिटी है, और ये बोले कि यार मेरा मन नहीं हो रहा है, आप हट जाइए, आपको मैं हटाता हूँ, डिसमिस करता हूँ। तो ये गवर्नर के पास डिस्क्रिप्शन पावर नहीं है, ये डिस्क्रिप्शन का मतलब नहीं है, ये आपको याद रखना। अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास मेजोरिटी है तो वो वहां पे पावर में, सत्ता में बनी रह सकती है, इस बात को आपको याद रखना है। क्लियर हो गया पॉइंट। तो डिसीजन करने the assembly session is taken by the cabinet, the governor has merely sign to summon order. Governor से ऑर्डर को समन कर सकता है। Governor and chief minister should be able to resolve the such crisis without damaging the integrity of institution, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा। नाइनटीन सेवेंटी फोर केस में Shamsher Singh versus state of Punjab case हुआ था, वहां पे ये गवर्नर ने कहा है। तो ये चीज आपको यहाँ पे याद रखनी है। क्लियर। चलिए थोड़ा सा मैं आप लोगों को एक चीज और दिखाता हूँ। चलिए, okay, next article, the next article which we are going to discuss is related to aircraft C two ninety five. C two ninety five aircraft है। रिसेंटली क्या हुआ है, India now enable to low cost production. इसकी प्रोडक्शन के लिए इनॉग्रेशन संडे को कल ही uh, narendra modi जी ने, हमारे प्रधानमंत्री narendra modi जी ने इसका फाउंडेशन स्टार्ट किया है, है ना, फाउंडेशन रखा। इसे कौन सा ग्रुप बना रहा है, T A S L, Tata advance system limited और air Airbus defence and space इसे बना रहा है वडोदरा के अंदर। इसकी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर चुके हैं, है ना। अभी क्या हो रहा है इसके अंदर मैन्युफैक्चरिंग, ये कहा जा रहा है कि ये मेड इन india है और चालीस तक एयरक्राफ्ट यहाँ पे पहले बनाए जाएंगे, दो हज़ार छब्बीस तक एक्सपेक्टेड है कि कमाल कर आ, मतलब कंप्लीट कर दिया जाए और दो हज़ार बीस दो हज़ार इकतीस तक इसे प्रॉपर तरीके से कंप्लीट कर दिया जाएगा, है ना। तो एक छोटी सी information C twenty two ninety five के बारे में देख लेते हैं कि what are the technical specification of C two ninety five aircraft. C two ninety five M W is a transport aircraft, एक तरीके का ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है जो कि पाँच से दस टन तक तक की कैपेसिटी और maximum four hundred eighty kilometre per hour तक की स्पीड ले सकता है, है ना, ये याद रखना है। It has a rear road door, quick reacting para dropping troop है, कार्गो है इसके अंदर, शॉर्ट टेक ऑफ लैंडिंग है, फटाफट जल्दी से, ऐसा नहीं कि बहुत लंबा चलना पड़ेगा, शॉर्ट टेक ऑफ है और शॉर्ट लैंडिंग है, कम एरिया में लैंड भी कर सकता है, कम डिस्टेंस में, और कम डिस्टेंस में टेक ऑफ भी कर सकता है। All fifty-six aircraft will be fitted with an indigenous electronic warfare suite by the development Bharat Electronic, है ना। तो इसमें इस तरीके की एक एडवांस चीजें भी इंक्लूड हैं, ये फाइट भी कर सकता है इन फ्यूचर अगर जरूरत पड़ी तो।
क्लियर। अगर इनके ऊपर अटैक वगैरह होता है तो ये देखिए, ये है हमारा एयरक्राफ्ट है। आप और इसको जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये हमारा C two ninety five aircraft है, है ना, देखिए कितना प्यारा सा दिख रहा है। तो ये इस तरीके से रहेगा। Now next article, the next article which we are going to discuss is related to dolphin. Dolphin return to Ganga in U P. अब डॉल्फिन जो है गंगा में, गंगा रिवर में वापस आ गई हैं। तो क्वेश्चन है कि क्यों, क्या रीजन है और आने से क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अगर कोई भी इस तरीके से एक्वेटिक इकोसिस्टम, एक्वेटिक जो है मैमल्स वगैरह और अगर किसी रिवर के अंदर वापस आ जाते हैं तो इसका मतलब ये है उसका पॉल्यूशन लेवल कम हो रहा है। तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छी खबर है, है ना। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले तो गैंगेटिक डॉल्फिन के बारे में। साइंटिफिक नेम इसका याद रखने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। अगर आप किसी स्टेट पी सी एस या किसी वनडे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहां ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए आप चाहें तो इसको याद कर सकते हैं, मैंने मेंशन कर दिया है, है ना। लेक्चर की pdf आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, तो वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मैं पिन कर दूंगा, तो वहां से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। It was officially discovered in eighteen zero one में इसको डिस्कवर किया गया था गैंगेटिक डॉल्फिन को। हैबिटेट क्या है? गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर, गंगा ब्रह्मपुत्र मेघना रिवर, पता ही आपको है ना। इसके ऊपर पी वाई क्यू में क्वेश्चन पूछा गया है, वो भी मैं डिस्कस करूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। इसीलिए मैंने, मैं छोटी सी न्यूज़ है बट मैं इसको डिटेलिंग में जा रहा हूँ। क्यों जा रहा हूँ? क्योंकि इसके ऊपर पी वाई क्यू पहले से ही पूछा जा चुका है, है ना। The Ganga river dolphin can only live in fresh water. याद रखिएगा साफ पानी में रहती है, इसलिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि जब ये पानी में लौट के आई मतलब पानी साफ होना शुरू हो चुका है। अगर पानी साफ नहीं होगा तो वो वहां पे रहेगी नहीं। लेकिन ये रखिए कि ये ब्लाइंड होती है, है ना, ये इसको दिखता नहीं है। अब इसको दिखता नहीं तो फिर ये कैसे हंट वगैरह करती है, अपना शिकार कैसे करती है, कैसे रहती है? तो ये एक इमिट करती है अल्ट्रासोनिक साउंड को। याद रखिएगा, they hunt by emitting ultrasonic sound. Ultrasonic sound में क्या होता है मैं आपको बता दूं, ऐसे साउंड जाता है, सपोज कुछ सामने इसका आ, कुछ भी है जहां ये टकराए ना, तो ये साउंड जाता है, टकराता है और वापस आता है, तो ये इसे कैलकुलेट कर लेती है, इसके इसके पास कैलकुलेशन है, है ना, तो ये आपको याद रखना है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका EduVerse के अंदर।
तो ये वापस आ जाता है,
Today twenty fifth October two thousand.
ये वापस आ जाता है साउंड। जब साउंड वापस आ जाता है तो क्या होता है, ये रिसीव कर लेती है, ये पता चल जाता है इतने डिस्टेंस में कौन है, है ना, तो ये इसका शिकार कर लेती है। Which which bounce off fish and other prey enabling them to see an image in their mind. तो ये अपने दिमाग में एक इमेज बनाती है, उसका फिर शिकार कर लेती है। इसे सुसु नाम से भी जाना जाता है, एस यू एस यू, सुसु नाम से भी जाना जाता है। इसकी पॉपुलेशन, ग्लोबल पॉपुलेशन की बात करता हूं मैं, एस्टिमेट फोर थाउजेंड है, nearly eighty percent found in Indian subcontinent के अंदर, अस्सी परसेंट लगभग इसे ये india के अंदर मिलती है, india सब कॉन्टिनेंट के अंदर मिल जाती है।
Reliable indicator of health of entire river ecosystem, अगर ये प्रेजेंट है मतलब उस हेल्थ की इकोसिस्टम बहुत अच्छी है, है ना, ये आपको याद रखना है। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करते हैं हम यहाँ पे, तो Indian wild life protection act nineteen seventy two में शेड्यूल फर्स्ट के अंदर इसे मेंशन है, मतलब इसे हंट करना बहुत खतरा है, है ना, मतलब अगर आपने इसको मारा या किसी ने भी इसको हंट किया तो क्या हो जाएगा, उसे सजा हो सकती है बहुत बड़ी, है ना, ये आपको याद रखना, और फाइन भी हो सकता है। आई you C N के अंदर इसको इंडेंजर कैटेगरी के अंदर रखा गया है। Convention of international trade and endanger इस जो साइट्स के अंदर इसको अपेंडिक्स फर्स्ट के अंदर मोस्ट इंडेंजर कैटेगरी के अंदर इसको रखा गया है। देख लीजिए इसको हाईली प्रोटेक्शन मिला, जैसे टाइगर वगैरह को हाईली प्रोटेक्शन मिला है ना, है ना, लॉयन टाइगर को, उसी तरीके से इसको भी हाईली प्रोटेक्शन मिला है। शेड्यूल फर्स्ट के अंदर क्वेश्चन आता है, upsc के अंदर डायरेक्ट पूछा जाता है, तो शेड्यूल फर्स्ट के अंदर मेंशन है, इंडेंजर्ड स्पीसीज है आई you C N के अंदर, साइट्स के अंदर मोस्ट अपेंडिक्स फर्स्ट के अंदर है, मोस्ट इंडेंजर कैटेगरी के अंदर मेंशन है। क्लियर हो गया। Convention of migrating species appendix second के अंदर इसको मेंशन किया गया है, है ना, तो ये भी आपको याद रखना है। कुछ स्टेप्स लिए गए हैं जो मैंने मेंशन कर दिया है, जैसे कि नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर बनाया गया है, है ना, चार हज़ार चार सौ square metre of the plot of land के अंदर इसको बनाया गया है। पटना यूनिवर्सिटी के अंदर याद रखना है, premises Patna University conservation of endangered Gangetic river dolphin, Bihar Patna, आपको ये याद रखना है। अगर पूछा जाए ये कहाँ पे है तो बिहार पटना के अंदर है ये यूनिवर्सिटी, ये चीज़ आपको याद रखना है। डॉल्फिन सेंचुरी भी बनाई गई है। अब आपको बताना है डॉल्फिन सेंचुरी कहाँ है। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, Vikramshila Ganga Ganges dolphin sanctuary has been establish in Bihar के अंदर इसको स्टैब्लिश किया गया है। देखिए जनरली बिहार से रिलेट हो रहा है, है ना, याद रखना है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, upsc के अंदर पूछा जा सकता है, तो ये छोटी छोटी इंफॉर्मेशन आपको याद रखनी है। National Ganga river dolphin day कब मनाया जाता है, जो भी चीजें हैं आपको इसके अलावा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, यहां आपने सुन लिया पढ़ लिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। National mission of the clean Ganga celebrate पांच अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है, ऐसा national Ganga river dolphin day के तौर पे पांच अक्टूबर को इसको मनाया जाता है। याद कर, याद हो गया आपको। चलिए कंजर्वेशन प्लान क्या है, the conservation plan action plan इसके ऊपर है Ganga river dolphin two thousand ten to two thousand twenty, which is identify threats को हमें आइडेंटिफाई करना है, है ना, रिवर ट्रैफिक्स के अंदर, और उसे उसको सॉल्व करने की कोशिश करना है, है ना। चलिए ये हमारे डॉल्फिन है, है ना। अब इसके बारे में और भी क्वेश्चन भी करेंगे अपन, जो कि प्रीवियस ईयर में upsc के अंदर पूछा गया ना, तो उसके क्वेश्चन भी यहाँ पर डिटेल में डिस्कस किए जाएंगे। टेन ईयर का प्रोजेक्ट है, अभी प्रोजेक्ट हमने देख ही लिया है ना। एम इसकी स्ट्रेंथन बायोडाइवर्सिटी को बढ़ाने की बात की जा रही है, है ना, जिसके टूरिज्म वगैरह भी अट्रैक्ट हो, ये भी बढ़ाई बात की जा रही है। जो इसे मार रहे हैं, किलिंग हैबिटेट्स, इनका लॉस हो रहा है, उसे खत्म करने की बात की जा रही है कि हैबिटेट वगैरह को इसको बढ़ाया जाए, इसके है ना डैम वगैरह जहाँ से इनको प्रॉब्लम जा रही है उसे अपन खत्म करते हैं, उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। क्लियर। चलिए आगे पीवाईक्यू सॉल्व करते हैं। ये पहला पीवाईक्यू आपके सामने क्वेश्चन है, अटेम्प्ट पॉज कीजिए, अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए।
इसके बाद हम इसको डिस्कस करेंगे। I hope आप लोगों ने अब तक पॉज करके अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Which one of the following national aquatic animal of India, which one of the following is a national aquatic animal of India? कौन सा इसमें से नेशनल एक्वेटिक एनिमल है india का, आपको बताना है। Salt water crocodile, olive ridley turtle, Gangetic dolphin या घड़ियाल। घड़ियाल बताइए। जी हाँ, घड़ियाल। घड़ियाल नहीं नहीं, गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन। तो गैंगेटिक डॉल्फिन क्या है? नेशनल एक्वेटिक एनिमल है india का। देखिए दो तीनों ही एक तरीके से क्रोकोडाइल की प्रजाति है, घड़ियाल भी है, ऑलिव रिडले टर्टल भी है, नहीं टर्टल तो अलग हो गए, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, ये दोनों एक तरीके से एक ही एक ही फैमिली से रिलेटेड करते हैं, ऑलिव रिडले टर्टल अलग है, है ना। तो ये आप याद रख सकते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे आंसर मैं आपको बता देता हूँ, आंसर गैंगेटिक डॉल्फिन है ना, ये याद रखना है। नाउ ये हमारा national aquatic animal of India है, याद रखिएगा। अदर देन पोचिंग, पोचिंग के अलावा what are the possible reason, क्या पॉसिबल रीजंस हैं for the decline of population of Ganga river dolphin? बताइए क्या पॉसिबल रीजन है गंगा रिवर डॉल्फिन के डिक्लाइन होने का। अब मैं आपको एक बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, जादू की पुड़िया, बिल्कुल प्रीलिम्स you निकलेगा, चुटकियों में प्रीलिम्स निकलेगा आपका, है ना। अगर आप ये चीज कर लेते हैं, मैं एक सीरीज लेके आऊंगा जहां पे इस तरीके से डिस्कस करूंगा कैसे आपको प्रीलिम्स निकालना है, है ना। मैं बताऊंगा अपनी जर्नी कि मैंने कैसे प्रीलिम्स को क्वालिफाइड किया और किस तरीके से मैंने उसे किया और कैसे नहीं आने वाले क्वेश्चन भी मैंने सॉल्व किए, है ना। तो वहां पे आपको कैसे एक्टिवली माइंड चलाना, मैं डिस्कस करूंगा वहां पे चीजें, है ना। देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए, दो हज़ार पंद्रह में ये क्वेश्चन पूछा गया और दो हज़ार चौदह में ये क्वेश्चन पूछा गया। किससे रिलेटेड है? गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन से। अगले साल वो क्वेश्चन क्या पूछ लिया गया कि भैया कौन सी नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। अगर आपने, जैसे मैंने आपको इस आर्टिकल के अंदर पूरा डिटेल में समझाया, अगर आपने इस तरीके से पढ़ा होता तो क्या होता, आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर ले जाते, है ना। दो नंबर पक्के थे, एक तरीके से पेपर आपका आउट हो गया है, है ना। अगर आप इस तरीके से करते हैं तो डेफिनेटली आपका चीजें सही होंगी, आपके आंसर सही होंगे। अब ये बताइए, construction of dam and barrage on the river, increase the population of crocodile in the river, getting trapped in fishing net accidentally, use of synthetic fertilizer and agriculture chemical in a crop field in the uh, vicinity of rivers. इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन आपके सामने है, पॉज करके आंसर देने की कोशिश कीजिए। कमेंट सेक्शन में आप दे चुके होंगे, I hope आप लोगों ने आंसर दे दिया होगा पॉज करके। अब हम चलते हैं इसका आंसर देखते हैं, बहुत ईजी है, फटाक से देखते हैं। अब देखिए, increase in the population of crocodile in the river. अब देखिए क्रोकोडाइल की इंक्रीज होने की इसको क्या प्रॉब्लम होगी, है ना। ये एक दूसरे को खाते तो है नहीं, मारते तो है नहीं, है ना। अब क्रोकोडाइल तो है गहरे, क्रोकोडाइल जो है छिछले पानी में रहता है, गहरे पानी में वो बहुत कम जाता है। और गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन क्या होती है, गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन बहुत ही गहरे पानी तक जाती है, है ना। तो एक दोनों का इनका कहीं ना कहीं हैबिटेट थोड़ा सा दूर है एक दूसरे से, है ना, और ये बहते रिवर में रहते हैं ना, इसलिए ये वाला तो अपने को सीधे सीधे गलत लग रहा है, है ना।
अगर टू को गलत करते हैं तो टू गलत, टू गलत, टू गलत, आंसर क्या बचा? Option C one three four, है ना। तो आपको सॉल्व हो गया। डैम की वजह से होता है, ट्रैप होने की वजह से होता है, फर्टिलाइजर्स की वजह से इनको प्रॉब्लम होती है, तो ये इनके पॉपुलेशन को पॉसिबली रीजंस हो सकते हैं। तो ये हमने आंसर देख लिया। I hope आपको चीजें क्लियर हो रही होंगी। चलिए आगे मूव करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर अपने। और ये देखिए, ये जो कुछ आर्टिकल्स हैं मैंने एक्स्ट्रा उठाए हैं, ये the Hindu के आर्टिकल्स नहीं है, the Hindu से के अलावा ये आर्टिकल पूछे गए थे, तो वो मैंने आर्टिकल्स उठाए हैं जो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, है ना। चलिए कंटेक्स्ट क्या है, कंटेक्स्ट देख लेते हैं। चीता अवेयरनेस प्रोग्राम, है ना, in being organised by the National Museum of Natural History. तो चीता अवेयरनेस प्रोग्राम को ये क्या कर रहे हैं, होस्ट कर रहे हैं। National Museum of Natural History इसे ऑर्गेनाइज करने की बात करता है। नाइनटीन सेवेंटी टू में ये स्टैब्लिश हुआ था। क्या? National Museum of Natural History. Question पूछा जाएगा, याद रखिए पूछा जाएगा ही। इस तरीके से पढ़ना है आपको, रिवर्स इंजीनियरिंग करना है, जो न्यूज में है उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में तुरंत इसको रीड कर लेना है, रिवीजन होता रहेगा। It is an institution devoted to environment education, depicts the country's rich natural heritage and natural history. तो ये india के अंदर एनवायरनमेंट से रिलेटेड बहुत अच्छे अच्छे काम करता है और इंस्टीट्यूशन वगैरह डिवोट है, एनवायरमेंटल एजुकेशन को बढ़ाता है। ये Ministry of Environment and Forest Climate Change के अंदर आता है। क्लियर हो गया, आगे चलते हैं। Cheetah reintroduction programme in India के अंदर क्या है उसको देखेंगे हम। ये अवेयरनेस जो प्रोग्राम है ये ही इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है, तो ये इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले तो चीता हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट इस साल इंट्रोड्यूस हुआ है, आप लोगों ने देखा, modi जी ने इंट्रोड्यूस किया, फोटो भी खींची modi जी ने, है ना, आप लोगों ने देखा ही होगा। तो चलिए चीता रीइंट्रोडक्शन प्रोग्राम देख लेते हैं, है ना। अंडर this section सबसे पहले अगले पांच साल के अंदर अंदर हम क्या करने वाले हैं, पचास से ज्यादा चीता हम india के अंदर लेके आने वाले हैं, हमें करना है, ये हमारा टारगेट है, है ना। पहले कहां पे आया है चीता, आपको पता होगा कूनो नेशनल पार्क जो कि मध्य प्रदेश के अंदर है। मैप के अंदर दिखाऊंगा, अब भी दिखाऊंगा, टेंशन नहीं लेना है, चीजें याद कर पाऊंगा। साथ ही साथ अगर आप इसको रेगुलरली फॉलो करते हैं, मैं गारंटी देता हूं प्रीलिम्स को नहीं रोक सकता आपका, प्रीलिम्स तो कोई रोक ही नहीं सकता है। मैं मेंस के लिए भी अलग से सीरीज लेके आऊंगा, वहां पे डिस्कस करूंगा, बिल्कुल चिंता नहीं करनी है। अदर प्रोस्पेक्टिव क्या है, कौन कौन से साइट्स यहाँ पे जहां पे इंट्रोड्यूस हो सकते हैं। Nauradehi wild life sanctuary Madhya Pradesh के अंदर है, Gandhi Sagar wild life sanctuary Madhya Pradesh के अंदर है, सागर बल्ज इन जैसलमेर के अंदर राजस्थान के अंदर है, Mukundra tiger reserve fenced enclosed Rajasthan के अंदर है, राज दो राजस्थान के अंदर है, दो मध्य प्रदेश के अंदर है, एक मध्य प्रदेश के अंदर पहले ही हो चुका था, टोटल तीन मध्य प्रदेश के अंदर है, प्लस टू राजस्थान के अंदर है, थ्री प्लस टू का रेशियो याद रखिएगा। तीन एम पी के अंदर है, दो राजस्थान के अंदर है साइट्स। कूनो नेशनल पार्क में पहले ही इंट्रोड्यूस हो चुका है। इन सब के बारे में बात करेंगे हम, कहां कहां पे क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं, जितने एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे, कोई भी क्वेश्चन आपका छूटने नहीं दूंगा मैं, एग्जाम निकाल के ही रहेंगे, है ना। Cheetah are the only large mammals have gone extinct from India due to hunting और हैबिटेट लॉस की वजह से। सिर्फ यही है जिसे हंटिंग की वजह से हमने लॉस कर दिया है, एक्सटिंक्ट हो गया था india से। Now African cheetah not only the large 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 genetic diversity है, आइडियल फॉर रिहेबिलिटेशन के लिए है, they also believe to have original lineage of Asiatic cheetah का लीनिएज हमें इनके इनसे देखने को मिलता है। अब इनके बारे में हम और डिटेल में डिस्कस करते हैं चीता के बारे में, है ना। क्वेश्चन नहीं छूटने दूंगा मैं आपका, चिंता मत करिए आप। चीता is back, हमारा चीता वापस आ गया है, है ना। Fastest land animal in the world, अगर किसी का नाम जाता है तो वो है हमारे चीता जी। तो चीता है, चीता चौधरी नाम है इनका, है ना। तो चीता चौधरी जी हैं ये। चीता चौधरी जी डिक्लेयर कर दिए थे इंस्टिंक्ट india से, कब? नाइनटीन फिफ्टी टू के अंदर। याद रखना है, एक एक छोटी से बड़ी इंफॉर्मेशन आपको याद रखना है, है ना। And new home in the Kuno Pollur National Park में हमें मिल गया है। Will find in a new home. African cheetah are being brought under the intercontinental translocation project between India and Africa, mainly South Africa and Namibia. याद रखिएगा, यहां से हम लेके आए हैं। It comes under the action of introduction of action plan for uh, introduction of cheetah in India, under which fifty of these big kids will be introduced in the next five years, है ना। तो ये हमें आप पहले भी देख लिया है। लोकेशन देख लेते हैं, चलिए छोटा सा। ये है कूनो पालूर नेशनल पार्क, है ना, मध्य प्रदेश के अंदर। बाउंड्री लगता है राजस्थान के साथ ही इसकी बाउंड्री लगती है, तो ये भी आप याद याद रख सकते हैं। ध्यान से देखिए, ये बाउंड्री लगी है राजस्थान के साथ, है ना। ये मध्य प्रदेश की बाउंड्री हो गई हमारे, और ये राजस्थान हमारा हो गया। राजस्थान में ये पूरा वेस्ट के साइड में शाहगढ़, शाहगढ़ जो है ये याद रखना है, चार हज़ार स्क्वायर किलोमीटर तक का एरिया है, फेंस्ड रीजन है, india पाकिस्तान बॉर्डर के अंदर है, तो ये आपको याद रखना है। एक यहाँ एक्सपेक्टेड है, यहाँ पे हमने इंट्रोड्यूस किए है, है ना। तीन सौ चौवालीस स्क्वायर किलोमीटर तक का एरिया है, याद रखें। Part of Kathiawar Gir dry deciduous forest का पार्ट है। नौरादेही ये बीच में है यहाँ पे मध्य प्रदेश के, याद रखना है। एक हज़ार एक सौ सत्तानवे स्क्वायर किलोमीटर तक का एरिया है, spread over the southern valley Vindhya range of hills के अंदर है। चीता रीलोकेशन की ये कुछ इंपॉर्टेंट सर्च मैंने आपको बता दी। अब आई you C N की बात करते हैं। एशियाटिक चीता जो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर है। अफ्रीकन चीता वल्नरेबल है, वल्नरेबल है मतलब थोड़ा सा ज्यादा इसकी प्रजातियां हैं, इसीलिए हमको अफ्रीकन चीता इजीली मिल गया और एशियाटिक चीता मिल नहीं पाया, है ना, इसीलिए हम अफ्रीकन चीता लेके आए हैं, है ना। अफ्रीकन चीता जो है साइज में भी बड़े होते हैं in comparison to Asiatic cheetah, है ना। एशियाटिक चीता की मैं बात अगर करता हूं तो वो टोटल अभी वर्ल्ड के अंदर चालीस से पचास जो है सर्वाइवल है, वो भी ईरान के अंदर है, है ना। तो ये भी याद रखना है। यूजली रेड आइस रहती है इनकी, लाल कलर की आंखें, ये देखिए कितनी खतरनाक लाल कलर की आंखें हैं, red eyes of Asiatic cheetah, है ना। Cheetah tear marks act like sunglasses, cheetah की ये जो टीयर मार्क्स हैं, ये देखिए आंसू वाले मार्क्स ऐसे याद रख लीजिए आप। तो ये कैसा एक सनग्लासेस तरीके का या यूज करते हैं, इन्होंने एक चश्मा लगा के रखा हो। Primarily hunt during the day, unlike big cats their tear marks help in reflect eye reflect away the sun glare. जो सन की जो चमक होती है उसको रिफ्लेक्ट करने में ये हेल्प करती है, जिससे ये क्या कर क्या कर पाते हैं, ये दिन में भी शिकार कर पाते हैं। तो ये क्वेश्चन एक ऐसा डिटेलिंग में अपन जा रहे हैं ना कि कुछ भी आ जाए अपन छोड़ना नहीं है, है ना। तो ये आपको याद रखना है। Now चीता, लेपर्ड और जगुआर बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चों को पता ही नहीं होता है क्या होता है चीता, क्या होता है लेपर्ड। लेपर्ड को देख के चीता बोलते हैं, चीते को देख के लेपर्ड बोलते हैं, किसी को जगुआर बोल देते हैं। आज ये क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व कर दूंगा, ये प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। चीता ध्यान से देखिए क्या होता है, सॉलिड ब्लैक स्पॉट्स होते हैं, है ना, सॉलिड ऐसे होते हैं, बिल्कुल गहरे गहरे तरीके से ऐसे ऐसे ब्लॉक स्पॉट्स होते हैं, ये इस तरीके से, है ना। तो ये ये याद रखना है। साथ में क्या याद रखना है, स्मॉल, एक छोटा सा इनका जो सिर होता है बहुत छोटा होता है, small rounded head with a black tear marks, black colour का टीयर मार्क्स होगा। पार्सली एक्सपोज क्लॉस, जो इस इनके जो पंजे हैं वो पार्सली एक्सपोज रहते हैं, अंदर की तरफ रहते हैं, एक्सपोज नहीं रहते बाहर की तरफ। जो लेपर्ड होता है, लेपर्ड अलग होता है, रिलेटिवली स्मॉल एंगुलर हेड, इनका जो हेड होता है रिलेटिवली छोटा होता है, एंगुलर तरीके से, एंगुलर शेप में होती है, देखिए ना एंगुलर शेप में है, एक एंगल ले रहा है, है ना। लेकिन जो इनके ऊपर पैचेस होते हैं वो कैसे होते हैं, स्मॉल डेंसली पैक्ड होते हैं, जैसे ऐसे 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 लगा हुआ, ध्यान से देखिए इस तरीके से, मतलब यहाँ पे क्या हो गया, डार्क स्पॉट है, सॉलिड है, यहाँ पे पैचेस दिखेंगे आपको। जगुआर के अंदर क्या होता है, जगुआर के अंदर जो पैचेस हैं इस तरीके से गोल गोल शेप में होते हैं, बड़े बड़े पैचेस होते हैं, है ना। Large rosettes with central spot, centre में स्पॉट रहेगा, और ये ऐसा समझ लीजिए इन दोनों के जो है, इन दोनों का मिक्स कर दीजिए तो ये बन जाएगा। मैं यहाँ की बाहर की इनकी बात करता हूँ किस तरीके से ये स्पॉट्स भी हो गया और ये बाहर बाहर पैचेस भी हो गए। शॉर्ट टेल जो रहती है इसकी बहुत ज़्यादा छोटी रहती है इन दोनों के कंपैरिजन में, ये आपको याद रखना है, है ना। और लार्ज राउंडेड हेड, हेड इनका गोल गोल रहता है लेकिन बहुत बड़ा सा हेड रहता है, तो जगुआर का ये आपको याद रखना है, है ना। लेपर्ड का आईयूसीएन स्टेटस देखते हैं। लेपर्ड जो है वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है। India has about twelve thousand leopard है हमारे india के अंदर, और it has been sixty percent increase in the population count of leopard from two thousand fourteen. दो हज़ार चौदह से लगभग साठ परसेंट हमने इनको इंक्रीज किया है लेपर्ड को, तो ये हमारे लिए खुशी की बात है। जगुआर की बात करते हैं, जगुआर नियर थ्रेटन कैटेगरी के अंदर आता है, है ना, ये नियर थ्रेटन कैटेगरी के अंदर आता है। Largest cat in the Americas, American का लार्जेस्ट मतलब कैट है, एक तरीके से बिल्ली की प्रजाति है ना, कैट की प्रजातियां हैं ये सारी की सारी, है ना। Jaguar has the strongest bite force all world cat, ये जो खाता है, काटता है, इसकी जो मतलब क्षमता है किसी पे अटैक करने की वो बहुत ज्यादा है, बहुत खतरनाक है, है ना, बिल्कुल छोड़ता नहीं किसी को, वो अपने जो भी प्रे है, जो भी इसका प्रे है उसको जाके बिल्कुल खा खा जाता है, ना। तो ये याद रखना है आपको। Black panther is the melanistic colour variant leopard Panthera pardus and jaguar Panthera onca, ये नाम याद रखने की जरूरत है नहीं अपने को, है ना। तो ये अपने डिटेल में हमने डिस्कस किया। नाउ एक और आर्टिकल हमारे लिए है, कौन सा आर्टिकल है, डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है। सिर्फ the Hindu cover नहीं करेंगे, the Hindu के साथ साथ जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स अदर न्यूज़पेपर्स या डाउन टू अर्थ जैसी मैगजीन्स में आते हैं उन्हें भी हम जरूर लेंगे, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। साइक्लोन है Bay of Bengal but frequently increase in Arabian Sea. तो साइक्लोन किस तरीके से अरेबियन सी के अंदर इंक्रीज हो रहा है, ये देखिए ध्यान से, ये मैप है हमारा india का, ये क्या है, अरेबियन बे ऑफ बंगाल है, बी ओ बी, ये अरेबियन सी है इधर, क्लियर हुआ? अब जो साइक्लोन की हिट करने की कंडीशन थी वो यहाँ पे ज्यादा थी पहले, अब ये शिफ्ट होके कहाँ हो रही है, इस साइड हो रही है। तो क्या रीजन है और क्यों ये हो रहा है, उसकी वजह से और क्या प्रॉब्लम्स होगी, वो सारी चीजें हम देखेंगे। Change in the cyclone context क्या है, due to the global warming fewer cyclone जो है साइक्लोन जो है यहाँ पे आ रहे हैं, बे ऑफ बंगाल में ऑब्जर्व हो रहे हैं, लेकिन उसकी वजह से इंक्रीज हो रहा है अरेबियन सी के अंदर, उसकी वजह से क्या नेगेटिव है वो हम देखेंगे। अब एक प्रोपोर्शनल देखते हैं, in comparison to Bay of Bengal the proportion of Arabian Sea cyclone was initially starting में कितना था, वन टू फोर था। मतलब अगर चार साइक्लोन यहाँ पे आते हैं तो एक साइक्लोन अरेबियन सी में आएगा, स्टार्टिंग में था, है ना। अब क्या हुआ, but study found that it become two to four in two thousand one to two thousand twenty. दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बीस तक में हमने स्टडी करी, इस बीस साल के अंदर अंदर क्या हुआ है, ये टू is to four का रेशियो हो गया। पहले वन is to four का रेशियो था, तो अब चार साइक्लोन अगर यहाँ आ रहे हैं तो दो साइक्लोन यहाँ आ रहे हैं, तो ये क्या हो रहा है कि यहाँ पे बढ़ते जा रहे हैं। अब उसकी कंडीशन हम देखेंगे। The decline in the frequency of cyclone in the Bay of Bengal Bengal as a warming threshold for the sea surface temperature. S S T बढ़ रहा है, सी का जो सरफेस सी सरफेस टेम्परेचर है वो क्या हो रहा है, तेजी से बढ़ रहा है। अगर सी का सरफेस टेम्परेचर तेजी से बढ़ेगा तो साइक्लोन आने की कंडीशन शिफ्ट होगी। याद रखिए क्या होगी, शिफ्ट होगी। साइक्लोन जनरली अचीव करता है किस कितने टेम्परेचर में, छब्बीस degree Celsius to thirty degree Celsius temperature पे साइक्लोन आता है। अगर इतना टेम्परेचर है तो साइक्लोन आने की अच्छी कंडीशन है कि साइक्लोन आ सकता है, बन सकता है, ठीक है। तो ये जो सरफेस टेम्परेचर है ग्रेजुअली राइज हो रहा है अरेबियन सी के अंदर। क्यों राइज हो रहा है? क्योंकि हमारा जो सरफेस टेम्परेचर है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये टेम्परेचर राइज हो रहा है, है ना। एक स्टडी आई है, आईसर भोपाल की स्टडी हुई है, over eighty percent of tropical cyclone occurred in the pre और पोस्ट मानसून मंथ में। तो ये एक छोटा सा फैक्ट है, याद रख सकते हैं। क्या फैक्टर है रिस्पॉन्सिबल इस चीज के लिए? सरफेस टेम्परेचर का बढ़ना, अभी हमने देखा पांच सेंचुरी से ग्लोबल वार्मिंग, ये सिंपल चीज है जो आप इसको आंसर में अपने पुट कर सकते हैं और लिख सकते हैं। चलिए अब इसकी हम कुछ कंडीशन देखेंगे, ये बनता कैसा है। ये हमने देख लिया current affairs कि क्या क्या हो रहा है, है ना, और किस तरीके से चीजें हो रही, क्या रेशियो से इंक्रीज हो रहा है। नाउ अब हम कॉन्सेप्ट पे जाते हैं, है ना। कॉन्सेप्ट भी नहीं छुड़वाऊंगा, है ना। ज्योग्राफी का स्टैटिक पोर्शन है, ये कवर हो जाएगा आपको। ध्यान से देखिए, अगर आप ये ब्लू कलर से जो है वो है कोल्ड एयर, है ना, ये कोल्ड एयर आ रही है इस तरीके से, ये कोल्ड एयर है, ये भी कोल्ड एयर है। कोल्ड एयर क्या हो रही है, सर्कुलर पैटर्न में ऐसे सर्कुलेट हो रही है, है ना। और जब सर्कुलेट हो रही है तो चारों तरफ सर्कुलेट हो रही है, है ना, ये देखिए। और हीट आई, पहले क्या हुआ एट स्टार्टिंग इंस्टेंट में जब शुरुआत हुई, शुरुआत कैसे होती है, पहले सनलाइट है, suppose this is sun, sun sunlight है, सनलाइट पड़ी, हीट हुआ सरफेस, ये सरफेस है, है ना, ये सरफेस का टेम्परेचर हीट हुआ, ये पानी है, पानी का सरफेस है, पानी का सरफेस टेम्परेचर हीट हुआ। अब पानी इवेपोरेट होगा, वाटर इवेपोरेट हुआ, इवेपोरेशन के कारण ये ऊपर गया, ऊपर जाके क्या होगा, कंडेंस होगा। ध्यान से देखिए, ऊपर जाके क्या होगा, कंडेंस होगा। जब पानी जब है ऊपर जाता है, ऊपर जाके कंडेंस हो जाता है, कंडेंस मतलब एक तरीके से जमने लग जाता है, ठंडा हो जाता है, है ना। जैसे जैसे ऊपर जाएगा पानी इवेपोरेट होके हवा क्या होती जाएगी, हवा ठंडी होती जाएगी। ये कॉन्सेप्ट है, याद रखना है आपको, है ना।
और कंडेंस होने के बाद जैसे कंडेंस होगी वो ऊपर की ओर मूव करने लग जाएगी, भारी हो जाएगी हवा। अब जैसे ऊपर की ओर मूव कर, मूव करेगी वो कंडेंस होने की वजह से वो क्या हो जाएगी, उसके अंदर डेंसिटी बढ़ जाएगी और डेंसिटी आने की वजह से वो नीचे आना स्टार्ट करेगी। और जैसे नीचे आएगी तो क्या होगा, पानी गिरने लग जाएगा, कंडेंस होकर देखो रेन करने लग जाएगी, है ना। और ये रेन करेगी और ये सरफेस टेम्परेचर इंक्रीज होगा, यहाँ से बनेगा साइक्लोन। जब ये हवा तेजी से घूमेगा और ये इस इस राउंड राउंड शेप में घूमने की वजह से बनेगा साइक्लोन, साइक्लोन बनेगा। और ये जो बीच में होता है इसको क्या बोलते हैं, I E by E I, cyclone का क्या है, आई। बीच में टेम्परेचर बहुत कम रहता है, याद रखिए इसका जो टेम्परेचर है बहुत कम रहेगा। U P S C P Y Q है, previous year question two thousand twenty two zero two one में, दो हज़ार इक्कीस में ही इसका क्वेश्चन पूछा था, इक्कीस या बीस में अप्रॉक्सीमेटली इसका ये क्वेश्चन आया था। याद रखिएगा आपको, है ना, कि ये किस तरीके से क्या किसकी कंडीशन होती है। क्लियर हो गया। साइक्लोन आपको याद हो चुका होगा। साइक्लोन ये जो दिख रहा है आपको, मैं दूसरे कलर से ब्लैक कलर से दिखा देता हूँ, ये जो बना दिख रहा है है ना डायग्राम में, इसको बोलते हैं साइक्लोन की वायर, साइक्लोन वॉल। और ये जो अंदर दिख रहा है इसको क्या बोलते हैं, ये है साइक्लोन आई। ये आपको याद रखना है, है ना। क्लियर। कैसे फॉर्म होता है मैंने आपको बता ही दिया है ना। छब्बीस डिग्री सेल्सियस से पानी ऊपर उठेगा, नीचे वो होगा, ये गोल गोल घूमता हुआ उठेगा और ये धीरे धीरे ये धीरे धीरे क्या हो जाएगा, ये रफ्तार पकड़ लेगा। मैंने पहले स्लो रहेगा स्लो रहेगा फिर तेजी से रफ्तार पकड़ लेगा और वही साइक्लोन बन जाएगा। Water evaporate from the ocean surface, come into the contact with the mass of cloud air forming a cloud, cloud बनेगा और पानी भी गिराएगा, है ना, पानी अंदर की ओर गिराता है, है ना, याद रखिएगा, और बाहर की ओर सूखा कर देता है। और column of low pressure develop central wind form and around the column. आपको पता होगा, आपने सुना होगा साइक्लोन जब आता है तो ये साइक्लोनिक उस समय पानी जो है रेन होने लगती है आगे चल के, तो आपको पता होगा ये अपन बोलते हैं ना ये मानसून वाला रेन नहीं, ये साइक्लोन की वजह से जो रेन आ रही है वो वाली रेन है, है ना। तो ऐसा कॉन्सेप्ट भी आपको याद रखना है कि साइक्लोन की वजह से रेन होता है, प्रेशर डेवलप होता है, है ना, ये याद रखिएगा, प्रेशर डेवलप होता है तभी ये वो चीज़ होता है। और आई जो है, आई पे प्रेशर बहुत कम रहता है, weak the around the increase, और चारों तरफ प्रेशर ज़्यादा रहता है जिसकी वजह से ये तेजी से होता है। क्लियर। चलिए आज के मैप में न्यूज मार मैप में हम नजर मारते हैं। देखिए एक छोटी सी न्यूज़ है, एलोन मस्क ने मस्क ने क्या किया है, एलोन मस्क ने ट्विटर को अपना मतलब एक तरीके से खरीद लिया है, ऑनर नए ऑनर कह सकते हो आप ट्विटर के, चौवालीस बिलियन डॉलर दे के एक्विजिशन ले ली है वहां पे ट्विटर के अंदर, है ना। और लेने के तुरंत बाद क्या किया एलोन मस्क ने, इंडियन ओरिजिन जो चीफ एग्जीक्यूटिव थे पराग अग्रवाल जी, इनको हटा दिया, इनको तुरंत फायर कर दिया। मतलब एक तरीके से खुन्नस निकाल रहा है यार ये एलोन मस्क, ये तो गलत बात है, है ना, हमारे इंडियन को बाहर कर रहे हैं। कोई बात नहीं, हम अपना टाइम भी आएगा, अपन भी देखेंगे इनको। तो ये एक छोटी सी न्यूज़ थी। ट्विटर की बात करता हूँ मैं, तो ट्विटर का जो है लॉन्च हुआ था टू थाउजेंड सिक्स में, इसका हेडक्वार्टर सैन फ्रांसिस्को में है, है ना।
और इनके जो मैसेज होते हैं उनको ट्वीट्स नाम से जानते हैं, आपको पता ही होगा। ये देखिए सैन फ्रांसिस्को की लोकेशन ये रहा, ये कैलिफोर्निया शहर के अंदर सैन फ्रांसिस्को एक जगह है, ये आपको याद रखना है, ये जस्ट बॉर्डर में है, है ना, यू एस ए के। India want to reach Gilgit Baltistan, ये मैप याद रखना है, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना ही है आपको, है ना। चलिए ये ऊपर वाला रीजन क्या है, गिलगित बल्तिस्तान का रीजन है, है ना। ये लाइन ऑफ कंट्रोल है, L O C, okay, Pakistan occupied Kashmir, इसे हम पी ओ के कहते हैं, पी ओ के, पाकिस्तान ने ऑक्यूपाइड करके रखा है, india का पार्ट, लेकिन अभी वहां पे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड करके रख चुका है। हमने अभी प्रीवियस आर्टिकल के अंदर भी इसको डिस्कस किया हुआ है, अभी जब हम देख रहे थे, है ना, अपने पिछले डिस्कशन में भी इस, इस सब चीज़ों को। ये लद्दाख है, जम्मू कश्मीर है, ये बाउंड्री गई हुई है, ये अक्साई चीन का एरिया है जो इलीगली ऑक्यूपाइड है चाइना के द्वारा। Area ceded illegally to Pakistan by China, China China के पास था, अब ये चाइना ने दोस्ती यारी में चाइना को चाइना को दे दिया, पाकिस्तान के पास था और चाइना को दे दिया दोस्ती यारी में ये एरिया, और ये india का ही पार्ट है, तो प्रॉपर ये पूरा india का पार्ट है। और हम एक दिन जरूर इन जो हमारे कंट्रोल पे नहीं इन पार्ट्स को लेके रहेंगे, है ना। चलिए, Gilgit Baltistan is Indian territory, Indian territory है, जैसे अभी आपने बताया इलीगली पाकिस्तान ने ऑक्यूपाइड करके रखा। हिस्ट्री देखते हैं तो Gilgit was a part of princely state, Jammu Kashmir का पार्ट हुआ करता था, but it was ruled directly by British, British के द्वारा इसको रूल किया जाता था। Who had taken only lease in nineteen thirty five में इसे लीज लीज में लिया था, किससे, हरि सिंह जी से, हरि सिंह वहाँ के राजा थे, उनसे लिया था। फिर नाइनटीन फोर्टी सेवन में देश आज़ाद हुआ था और आपको पता है किस तरीके से पाकिस्तान ने इलीगली तरीके से अटैक कर दिया था। और फिर हरि सिंह जी जो हैं जवाहरलाल नेहरू जी के पास आए, उन्होंने उनसे बोला और फिर उन्होंने इसके ऊपर ऑपरेशन चलाया और फिर इसे आज़ाद करवाया। और जहाँ तक यहाँ पे फोर्स रुक गई और ये उनके कंट्रोल में रह गया, ये हमारे कंट्रोल में रह गया, है ना। तो ये इतनी सी बात है, है ना। तो ये सारी चीज़ें। पिलर्स ऑफ क्रिएशन की बात करते हैं, निरकैम इमेज, ये इमेज आप देख सकते हैं, जेम्स वेब टेलीस्कोप की इमेज है ये, और मेरी इमेज ये आप याद रख लीजिए, एम I R I, एक बार नज़र मार लीजिए इस इमेज में क्या है, मैं आपको बता देता हूँ। नासा ने रिसेंटली इशू किया है second image of the famous pillars of creation, इसको पिलर्स ऑफ क्रिएशन कह रहे हैं। देखिए हिंदू धर्म के अंदर पहले ही ये सारी चीज़ें हमारे धर्म में बता दी गई हैं, है ना, हमारे शास्त्रों के अंदर ये सारी चीज़ें जो है डिस्कस की गई थी, है ना। अभी नासा वाले सब चीज सर्च कर रहे हैं, है ना, आप उनको लगता है कि यार ऐसा ही है हिंदू धर्म तो बिल्कुल ऐसे नॉर्मल चीज़ें हैं, आप बहुत ज़्यादा अवहेलना कर रहे थे हमारे धर्म के, बट उनको क्या मालूम कि इसके अंदर कितना ज़्यादा साइंटिफिक है, है ना। जनरली हमें इनका ध्यान नहीं देते हैं, तो हमें अब जरूरत है कि हम सब इन सब चीज़ों में ध्यान दें। तो जेम्स वेब टेलीस्कोप के अंदर new image has been taken Webb's mid infrared instrument MIRI से। ये क्या है, मिरी इमेज है, मिरी की इमेज है, Webb's mid infrared instrument showing outer skin of Eagle Nebula. One week back image was taken Webb Neller infrared NIRCam से इसको लिया गया है। इंटीरियर डिटेल को नेबुला का बताया गया है यहाँ पे, वही सारी चीजें हैं, है ना। और nebula is a giant cloud. Nebula क्या है, नेबुला के बारे में बात कर लेते हैं। नेबुला क्या है, एक जायंट क्लाउड है।
Of dust and gas in space where new star are form. यहाँ पे स्टार का फॉर्मेशन चल रहा है, स्टार फॉर्मेशन, है ना। तो ये नेबुला आपको याद रखना है, क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर लिए हैं। तो आज हमने कई आर्टिकल्स डिस्कस किए और बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों को भी हमने डिस्कस किया, है ना, और हमने ये सारी चीज़ें देखी। सो लेक्चर को शेयर करना है अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स के पास, और जहाँ जहाँ पे अपने ग्रुप, स्टडी ग्रुप के अंदर आपको ये लेक्चर शेयर करना है, है ना। और अगर इसका pdf चाहिए टेलीग्राम ग्रुप के अंदर है, नीचे मैं कमेंट सेक्शन में pdf की लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और क्वेश्चन आंसर के लिए भी हम जी जनरली मेंस आंसर राइटिंग के लिए भी हम कुछ प्रोग्राम लेके आने वाले हैं। तो तब तक के लिए thank you, thank you very much for the discussion.